नवश्कार साथियों इजी इजी लाइफ यूटूब चैनल पर आप सभी का हर्दिक स्वाकत हैं हम पढ़ रहे हैं 20th century इंडो इंग्लिश राइडर्स के बारे में जिनका लिटरिचर के फिल्ड में योगदान रहा है उनमें उसी सीरीज में आजम पढ़ने वाले हैं पंजाब में होता है प्रिजेंटली शी इस लेविंग विद हर फैमली इन डेली हर हजबन नेम इस गुन निदी डाल्मिया ठीक है अब इनके इंपोर्टेंट वक्स के बारे में बात कर लेते हैं इन्होंने नौबल लिखा है डिफिकल्ड डॉटर्स ठीक है डिफिकल्ड इनका यह जो नौबल है डिफिकल्ड डॉटर्स यह ठीक है और इनकी पहले ही बुक में धामाल मचा दिया था और यह बेस्ट बुक का अवोर्ड जीता था इन्होंने यूरोप और साउथ एशिया में देखा जाए तो कॉमन वेल्ट राइटर्स प्राइज इन्होंने जीत है और उसके बाद है होम यह इनका जो नौबल है यह 2006 में आता है इमिग्रेंट यह इनका फॉर्थ नौबल है जो 2008 में लिखा गया एक और चीज़ है इमिग्रेंट जो है नौबल यह 2011 में शी वह शॉर्ट लिस्टेड पॉर डीए सी प्राइज पॉर साउथ एशिया लिट चीक है बहुत प्रामिनेंट राइटर हैं मौडन राइटर हैं और फैमिनिस्ट हैं तो वुमन एमपावरमेंट के लिए वुमन का जो एक पेट्रियार्किल सोसाइटी में लिवप होता है कैसे उनका पालन पोशन होता है कैसे उनको डिस्क्रिमिनेशन से को फेस करना on themselves यह इन्होंने एडिट किया है इस जर्नल को मंजु कपूर ने और यह कब हुआ था 2014 में और उनका लेटेस्ट अगर कोई नॉबल माना जाता है तो वो है ब्रादर्स जो 2016 में अपियर हुआ था ठीक है और काफी बहुत अच्छी राइटर है आप इनके बारे में अगर आप इनको देख सकते हैं पढ़ सकते हैं और आप एजिली अंडरस्टैंड कर पाएंगे इनकी सारी चीजों को डे टो डे लाइफ ओफ विमन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं बहुत इजिली बहुत अच्छी राइटर है अब इनकी कुछ एजुकेशन के बारे में बात कर लेते हैं मैंने इनके वर्क्स को पहले इसलिए लिया है क्योंकि आपको एक आइडिया हो जाएगा कि जैसे जैसे हम इनका इंट्रो पढ़ेंगे तो आपक किया है 1972 में और एंफिल इनो ने किया है डेली युनिवर्सिटी से इसी के साथ साथ डेली युनिवर्सिटी में जो मिरांडा हाउस कॉलेज है यहां पर इनो ने पढ़ाया भी है शी वास लेक्टर देयर प्रजेंटली शीहाज रिजाइन फ्रम और जॉब अभी जॉब न फेस्टिवल हर साल अयोजी तोते जैपूर में वहां पर भी इनको बुलाया जाता है लाहोर में इनोंने लिटरेचर फेस्टिवल अटेंड भी किया था वहां पर इनोंने अपनी डिफिकल्ड डॉटर को ही एक्स्प्लें किया है आप इसकी इंट्रव्यूस जो है वो गू सेटब जो एक पारिवारिक माहोल है तो फंसरे महिलाओं के प्रतीज लड़ीओं के फ्रतीव ह डुदा खाल लिखा दिया जरूरत है तो पढ़ा दिया नहीं है तो कोई सभाल सके हजबन को संभाल सके जितना अच्छा उसका होल्ड होगा घर के कामों पर अधर एक्टिविटीज में तो वह अपने ससुराल में अच्छे से रह पाएगी एक अच्छा लड़का उसको मिल पाएगा ऐसी सोच को लेकर एक पेट्रारिकल सेट अप दिखाया जाता है के लिए अपनी पहचान बनाने के लिए उनको इस तरह से दिखाया गया है कि वास्तों में जब आप इनको पढ़ते हैं तो आप ऐसा फील करेंगे कि यह सारी सिचेशन हमसे कहीं रिलेटेड है बींगे वुमन बींगे मदर सम्टाइम आई ओलसो फील कि हां हमारी ऑल्मॉस सबकी लाइफ लड़कियों की लेडिस की वुमन की सेम ही होती है कुछ-कुछ चीजों को फरक हो सकता है लेकिन तरीका अलग हो सकता है फीलिंग्स अल्मॉस्ट वही होती है इना इन फॉर्टिलिटी आज कल जो सबसे ज़एदा प्रॉब्लम जो दिखाई जाती है वुमन म वह क्या है कै विमिन में क्या प्रॉब्लम है इन फॉर्टिलिटी की अगर कोई female शादी के बाद conceive नहीं कर पाती है तो उसे क्या क्या चीज़ें face करने पड़ती है एक उसका इनर्मोस्ट फीलिंग्स क्या होती है इन फॉर्टिलिटी की कंडिशन में वो सबको बताया गया infidelity infidelity भी बताया गया कि कैसा एक अंदर का arrogance है वो निकल कर frustration को जो निकल कर बाहर आता है struggle for existence जो women है वो struggle करती है अपने existence को लेके कि हम क्यों है हम क्यों survive कर रहे हैं तो वो सारी चीज़ें इनके हर novel में आपको relate कर सकते हैं जो एक conventional expectations है आपको ऐसे ही रहना चाहिए ऐसे उठना चाहिए आपको husband के साथ ऐसे treat करना चाहिए मूँ बंद रखना चाहिए कम बोलना चाहिए अच्छे से smile करना चाहिए सजगज कर रहना चाहिए काम में आपको efficient होना चाहिए घर के कामों में है तो बहुत सारी ऐसे बच्चों का अच्छे से nourishment करना चाहिए साससुर की सेवा करने चाहिए religion को follow up करना चाहिए ऐसे सैंक्डों ऐसी चीज़ें है जो conventional है conventional यानि हमारे आस पास जो चीज़ों को expect किया जाता है women से वो सारी चीज़ों को इसमें दिखाया गया है women's का frustration है कि वो एक lady जो है वो सारी चीज़ों को tackle कर रही है हर चीज वो अपनी family के लिए कर रही है she spends a lot of time for her family लेकिन वो खुद के बारे में भूल जाती है खुद की चीज़ों को neglect करती है ignore करती है उसके जो dreams है उसके जो wishes है उन सब को वो अपने family के लिए sacrifice कर देती है उनको time देने के लिए उनके लिए हर चीज़ available करने के लिए और यहां पर उनको refusal भी मिलता है अगर कभी किसी तरीके से वो किसी चीज़ से अगर सहमत नहीं है they are not agree with some decision or some work but they have to stay calm and quiet तो यहां पर वो refusal को भी बताया जाता है कि कई बार उनको अपनी मन की करने का कभी मोका नहीं मिलता है वो सारी चीज़ें यहां पर दिखाई गई है अब हम बात करते हैं आगे she has a peculiar way of writing as the first as she first draws her ideas and feelings before converting into art ऐसा लगता है कि मन्जू कपूर जो है मनलब उनके novel जो आप पढ़ते है उनके जो एक way of writing है वो इस तरीके का है मानों ऐसा लगता है कि वो पहले अपने जो characters है अपने जो ideas है अपने जो feelings है उन सारे characters को एक paint करती है ऐसा लगता है कि वो draw करती है अपनी feelings को इससे पहले कि वो उनको अपनी उस art में convert करें अब हम brief intro लेते हैं मन्जू कपूर के सभी novels का आप सच में जब उनको पढ़ेंगे मैंने एक brief summary देने की कोशिश की है जब आप उसको पढ़ेंगे तो आपको सच में ऐसा feel होगा कि हाँ ऐसा होता है वोमन्स के साथ में सबसे पहले लेते हैं difficult daughters को यहाँ पर characters के name याद रखना बहुत important है सीदे सीदे question बनते हैं इनसे देखिए difficult daughter का जो setup है 1930 से 1940 का जो time है वो बताया गया है of a middle class Punjabi family 1930 और 40 के time पे आप सबको पता है कि भारत में स्वतंतरता अंदोलन चल रहा था भारत को जो स्वतंतरता है 15 अगस 1947 को मिलती है और एक नया देश जो है वो हमसे तूटकर बनता है वो है पाकिस्तान जिसको स्वतंतरता मिल जाती है हमसे एक दिन पहले 14 अगस्त 1947 को और उस time पे बहुत बड़ा मासकार होता है बहुत बड़े लोग लेवल पर जो लोग है वो migrate होते है पाकिस्तान से करोडों लोग यहां पर आते है और हजारों करोडों की संख्या में जो लोग है वो migrate होते है इंडिया से पाकिस्तान की ओर होते है तो इसी तरह सो जो पंजाबी क्योंकि पंजाब स्टेट जो है वो दोनों तरफ ही बन जाता है अभी तो यहां पर एक फैमली, पंजाबी फैमली के setup को ही दिखाया गया, मन्जु कपूर खुद अमरट सर से बिलॉग करती है, खुद पंजाबी हैं, तो उन्होंने एक पंजाबी फैमली को ही इंट्रोडिउस किया है है इसमें, अब हैं इनके मेन character के बारे में, जो मैंने बात किती स्टार्टिंग में कि difficult daughters जो एक setup दिया गया है वो three generations का दिया गया है सबसे पहले कस्तूरी ये pre-independence से पहले का एक character है फिर है वीर मती जिसके पूरे इर्दगर्दिये कहानी घूमती है फिर तीसरा जो character आता है इदा का ये post-independence independence मिलने के बाद जो condition होती है ये होती है कस्तूरी कोन है वीर मती कोन है और इदा कोन है इनके बारे में बात कर लेते हैं हमारी पूरी कहानी घूमती है इस वीर मती के आगे पीछे वीर मती किसकी daughter है कस्तूरी की daughter है वीर मती daughter of कस्तूरी ठीक है और ये जो इदा है ये किसकी बे एक्टूर artist को लेकर ही स कहानी को बताया गया है best date time पीरिड को बताता है प्री इंडिपेंदेंस म के जो टाइम है फूरिए टाइम का टाइम है यानि कि कैसे स्वा तंतरता से पुरू महीलाई रहा परती थी गुकत की निकलने दिया जाता था बहुत कम मुमर में शादी हुआ करता था बहुत बड़े स्केल पर फैमिली को संभालना पड़ता था उनकी अपनी इच्छाएं तो जैसे मानों खत्मी हो जाती थी फिर है वीर मती का जो करेक्टर है वो स्ट्रॉगल फॉर इंडिपेंडेंस यानि कि यह जो टाइम था वीर मती का इस टाइम पर एडिकेशन देना थोड़ा बहुत स्टार्ट हो गया था इंडिया में तो यहां पर जो लड़किया थी इस उम्र की इस ट्रॉगल करती थी अपने इस ट्रॉगल चल रहा था और इदा का जो करेक्टर है वो पोस्ट इंडिपेंडेंडेंस को बताता है सवतंतरता के बाद में यानि कि जब महिलाओं को बहुत विडम मिल चुकी है तो उसके बाद भी उनकी लाइफ सेल में कैसे चेंज़़ आते हैं वो सारी चीज़ों को अब हम बात करते हैं हरीश की हरीश कोन है हस्बेंड ओफ वीरमती और ये अल्रड़ी मैरिड होता है हस्बेंड ओफ गंगा यानि की गंगा जो है इनकी पहली पत्नी होती है और वीरमती जो है इनकी सेकेंड वाइफ बनती है अब हम स्टोरी के बारे में बात करते हैं कि हरी हीष दो दो शादियां कैसे कर चुगा होता है स्टोरी स्टार्ट होती हेican in the funeral voyeur क्योंकि जब यह जीवित होती है तब तो यह मा बेटी में conversation बहुत कम दिखाया जाता है बात नहीं करती है क्योंकि इदा जो है वो एक post-independence time से है तो यह अपने आप में मस्त है अपनी education को लेकर अपनी lifestyle को लेकर मस्त होती है अपनी मा से बहुत कम बात करती है लेकिन जब उ होता है तो इससे अपनी मा के प्रती कुछ feelings जागती है और इसका मन करता है कि वो उनके बारे में और जाने she wishes to gather more information about her about her mother so she goes to lahore Pakistan at वीरमती's relatives तो इसलिए जो इदा है वो वीरमती के relative से मिलने जाती है पाकिस्तान जाती है वहाँ पर उनसे बात करती है उनसे मिलती जुलती है अपनी मा के बारे में जानकारी इकठी करने की कोशिश करती है अब इसको वहाँ पर जाकर जब पता लगता है कि इसको वहाँ पर जब लाहोर जाती है इदा तो इसको पता लगता है कि इसकी मां है इसका परिवार है वह आर्यमा परिवार से बिलॉंग करता है और वीर्मति जो है वह अपने घर में सबसे बड़ी बेटी होती है वुर्मति के ग्यारा भाई-बैन होते है और इसका काफी strong bond होता है अपनी सबसे चोटी बहन पारवती के साथ में यानि कि इदा की मासी के पारवती के साथ इसका सबसे ज़्यादा जो है वो connection होता है है अब एक और चीज आती है कि वीरमती जो है यह एक ऐसा रोल प्ले करती है मतलब अपनी लाइफ में कि अपने बड़े अपने चोटे भाई बहनों के लिए वह एक तरह से माई होती है क्योंकि 11 भाई बहन है ये सबसे बड़ी होती है वीरमती तो अपने छोटे भाई बहनों की वो उतनी ही केर करती है जैसे एक माँ अपने बच्चों की करती है बड़ा उनसे प्यार करती है बड़ा उनसे केर भी करती है बट वीरमती has a bossy attitude है ना short tempered भी होती है well educated woman भी होती है अपनी शादी के बाद में भी अपनी education को complete करने की कोशिश करती है और अपनी master degree को complete करती है कौन करती है वीरमती करती है अब यहां पर यह जो हरीश है यह इसके contact में आती है ठीक है और हरीश जो है वो already शादी शुदा होता है लेकिन इसको बताता नहीं है जब इसके इससे यह शादी कर लेती है वीरमती जब शादी कर लेती है हरीश से तो इसकी मा बहुत नाराज होती है और वो उससे कभी बात नहीं करती है तो इस तरह की story को बताया गया है कि यहां पर तीन generations है difficult situations है लड़कियों की हर उम्र में चाहे वो किसी भी पड वार को संभालती है ग्यारा भाई बच्चे होते हैं उनके ठीक है तो कैसे वह अपने traditions को फोलो करती है फिर जो उनकी बेटी है वीरमती वह फैमिली के अगेंस्ट जाकर शादी करती है अल्रेडी उसका husband married होता है लेकिन वह उसको बताता नहीं है लेकिन फिर जब वीरमती जब उसको convince करती है कि वह अपनी शादी को तोड़ेगी नहीं और उसके साथ ही हरीश के साथ रहती है उसकी first wife गंगा के साथ ही रहती है थोड़े disputes भी होते हैं लेकिन फिर भी वह adjust करती है लेकिन यहां तीसरी generation जो है वह इदा ऐसा नहीं कर पाती है वह अपने husband से separate हो जात बात करते हैं home के बारे में अब इनका जो novel है home इसके बारे में बात कर लेते हैं यहां पर फिर से एक setup मिलेगा आपको यह है बनवारी लाल जो एक साडी seller है जो कहां रहते हैं करोल भाग डेली में रहते हैं यह भी migrant from Pakistan and is proud of her of his साडी बिजनस करते हैं पाकिस्तान में पाकिस साथ में रहते हैं यह एक joint family को लेकर अपने साथ चलते हैं अपने भाई भैन जो है इनकी wife हैं बच्चे हैं सब इनके साथ में रहते हैं अब जो इनको बड़ा अपने family business पे प्राउड होता है क्योंकि एक नाम चलता है इनका और अपने family norms के लिए अपने family के उसी popularity को अपन यश्पाल की wife है यानि बनवारी लाल की daughter-in-law है यश्पाल और सोना love marriage करते हैं और family के against होते हैं यह नहीं चाहते कि इनकी love marriage हो लेकिन यश्पाल इस चीज़ से agree नहीं करता है तो वो अपनी wife सोना को अपने साथ ही रखता है अपने घर में ही लेकर आता है love marriage होती है लेकिन पहले थोड़ा पर dispute होता है बनवारी लाल और उनकी wife के साथ बाकी सब के साथ but finally set up हो जाती है वो रहने लग जाती है लेकिन 10 साल हो जाते है उसकी शादिक और उनके कोई बच्चा नहीं हो पाता है यश्पाल और सोना के कोई भी बच्चा नहीं हो पाता है 10 साल बाद इनक सोना इनकी बहु है अब यहां पर सोना के obsession को दिखाया जाएगा आगे यहां पर हम बात कर लेते हैं एक और character के बारे में सुनीता सुनीता जो है वो बनवारी लाल की बेटी है इसकी जो marriage है वो बड़ी disastrous रहती है यानि कि अपने शादी में खुश नहीं होती है इसका husband इसक हमारी main protagonist है इस novel की home की और सोना और यशपाल की बेटी है हम पहले ही बता चुके है निशा falls in love however the love affair fails and heart broken she is infested with a disease that spoils all her beauty बढ़ी प्यारी सी बच्ची होती है family का मतलब आंखों का तारा है she is an apple of her family यशपाल और सोना का an apple of eye है ना तो यह बड़ा उसको प्यार करते हैं बड़ा उसको care करते हैं लेकिन विकी जो है यह भी उसी family में रहता है क्योंकि इसके जो नाना है बनवारी लाल इसकी मा की जब death हो जाती है तो इसे अपने साथ ही ले आते हैं बाकी family वाले तो बड़ा प्रोटेस्ट करते हैं कि नहीं उसे अपने पादर के साथ या अपने दाद के परिवार में रहना चाहिए बड़ बनवारी लाल कहते हैं कि नहीं मैं इस बच्चे को अपने पास ही रखूंगा अब यह जो पूरा novel जो है वो किसके एर्दगिर्द गूमता है यह गूमता है विक्की और निशा के आसपास की situations को दिखाता है कि किस तरह से इन दोनों भाई बैनों में आपस में disputes जो है वो चलते रहते हैं निशा जो है वो अपनी अच्छी educated है और इसके एक दो छोटे छोटे love affairs रहते हैं और successful नहीं हो पाता इसका love affair लेकिन फिर यह एक ऐसे बिमारी बिजनस सेट अप करती है और फिर एक marriage करती है यह एक widower आदमी से है और get settled into a home और फिर एक अपने आपको उस family में set up कर लेती है एक विधूर व्यक्ति से शादी करती है और घर में ही settled हो जाती है in the home portrayal of woman is appreciatable particularly sona's obsession to become a mother home जो है घर जो है यह जो portrayal करता है है यह हमें women's का जो portrayal दिखाई देता है निशा का है चाहे कि अपने आपको कैसे भी severe situations है उसमें वो अपने आपको business woman के तौर पर set up करती है जो सोना है वो obsession दिखाया गया है उसको कि वो कैसे मा बनने के लिए तड़प रही होती है बड़ा real दिखाई देता है it seems very real बड़ा अच्छा सा दिखाई देता है बड़ा real दिखाई देता है and so is her wonderful transition of Nisha from an innocent beauty to a strong-willed woman हम लग देखते हैं कि जैसे वो बिमार होती है उसकी सारी कुपसूरती खत्म हो जाती है लेकिन फिर वो अपने आपको एक strongly build up करती है और उसकी जो innocent beauty है उससे वो एक strong-willed woman बनकर सामने आती है वो सारी यहाँ पर बताई गई है एक और चीज़ इसमें आ जाती है कि यह जो home है क्योंकि विकी जो है वो काफी बड़ा एक अजीब करेक्टर है है इसमें अजीब तो नहीं कह सकते है एक मालब dominant behavior वाला लड़का है जो नीशा को बड़ा परिशान करता है बड़ा उसको साथ तंग करने की कोशिश करता है उसको कैसे न कैसे उसको सुनाता रहता है किसी न किसी बात पे लेकिन ऐसा है है कि जो उनका नाम था जुटकर रह जाते और छोट छोटे फ्लैक्स में हो जाते हैं अपने अलग सेट अब chili तो एक जो फैमिली मेंबर्स रालग अपने फैमिली में अलग से सेट अप हो जाती है तो एक जो home का जो concept है वो यहाँ पर तूट कर बिखर जाता है हैना तो यहाँ पर एक image को दिखाया गया है woman की, जो move करती है बड़ी conservative society से और अपने norms के according जो society में रहना पड़ता है उनको उस चीज़ को वो बताती है तीक है, अब हम बात करते है चलो एक और चीज़ में आपको बताना भूल गई difficult daughters के बारे में difficult daughters के बारे में यह आता है कि इस work को पहले कई publisher ने कई बार reject किया था, इसलिए मन्जु कपूर जया वो उसमें amendment करती है उसको cut down करती है, उसको थोड़ा refine करती है final publishing से पहले उसको refine किया जाता है और मन्जु कपूर का यह one of specific trait है कि वो जब काम करती है different novels के उपर एक ही time में तो वो remarkable बन जाता है तो इन्होंने उसको बड़ा अच्छे से clear करने की कोशिश की है और एक और चीज आती है कि difficult daughter को 8 year लग गए थे उनको उस काम को खतम करने में, अब हम बात करते है a married woman की a married woman का जो concept है वो क्या है, यह है a married woman talks about the different phases of life of a woman आस्था, pre and post marriage, हम पहले भी बात कर चुके है Manju Kapoor is a feminist तो यहाँ पर महिलाओं की स्थिती के बारे में, क्योंकि उनको एक ऐसी society में धकेला रखा जाता है कि वो उनका concept है कि पैदा होने से लेके बड़े होने तक और आगे life में उन्होंने क्या करना है, वो शादी तक सिमट कर रह जाता है तो यहाँ पर उसकी शादी के पहले की situations को और उसकी शादी के बाद की situation को दिखाया गया है आस्था is a talented painter and the only daughter of a senior bureaucrate and a mother who is a teacher by profession, आस्था जो है बड़ी अच्छी an imposed decision on her daughter आस्था की जो life के जो शुरुआती से ही जो हम देखते हैं पढ़ते हैं जब novel को तो ऐसा साफ दिखाई देता है कि उनकी जो life है वो शुरू से उनकी ममी ने बड़ी control करके रख्य हुई है और वो अपना her decision अपनी इस बेटी पर थोपती रहती है like a typical mother she focus all her energy on molding आस्था into an ideal wife उनका एक जैसे typical mother होती है उनका पूरा फोकस होता है कि अपनी बेटी को उस अंचे में ढाले कि जिसमें एक ideal wife के तोर पर नजर आए daughter-in-law चाहिए वो एक अच्छी बहु बने and a perfect mother और एक बहुत अच्छी मा बने यानि कि Indian society में most of यही सिखाया बच्पन से जाता है कि आपको कैसे अच्छा एक अच्छी लड़की बनना है एक अच्छी पत्नी बनना है एक अच्छी मा बनना है एक अच्छी बहु बनना है वो सारे संसकार इनको देने में लगी रहती है माई फिर हेमन्त यह एक MBA होल्डर है जो USA से MBA करके आता है जिससे आस्था की शादी करवा दी जाती है एजाज एक street play artist होता है नुकड नाटक आपने नाम सुना होगा देखे भी होंगे ask her to develop the script for a central play centered on बाबरी मस्जिद तर्मोईल बाबरी मस्जिद तर्मोईल जो होता है राम जन भूमी का जो विवाद चलता है उसके उपर एको नाटक की script इसको लिखने के लिए देता है एजाज क्योंकि आस्था जो है वो शादी के 11 साल तक अपनी life को एक housewife के तोर पर सीमित करके चलती है finally she decide to teach अब वो पढ़ाना चाहती है क्योंकि अपने आपको गुटन में महसूस करने लग जाती है तो वो उस चीज़ से बाहर निकल कर आती है और जब वो स्कूल में पढ़ाती है तो वहाँ पर उसे एक street play writer artist मिलता है एजाज जो screen play कर रहा होता है यानि कि जो theater में perform करता है तो यह उसको कहता है कि तुम मेरी थोड़ी help करो तुम बहुत अच्छा लिखती हो जैसे जैसे वो उसे conversation करता है तो उसे लगता है कि यह मेरी help कर सकती है तो वो उसे बाबरी मज़े टर्मोईल पर play center पर कुछ script लिखने के लिए करता है फिर है पिपलिका एक social activist अब यह जो एजाज है इसका किसी वज़े से अचानक इसकी death हो जाती है फिर यह contact में आती है हमारी आस्था पिपलिका के पिपलिका एक social activist है आस्था और पिपलिका begins a relationship that breaks all the conventions यहां पर एक बहुत बड़ी बात आ जाती है कि आस्था जो अपनी marriage life में ठीक ठाक चल रही होती है उसकी कोई खास desires नहीं है अपनी family को वो पूरा time देती है अच्छी बहु है अच्छी पत्नी है शादी के 2-3 साल तक तो husband के साथ उसका बहुत अच्छा एक romance वाला जो एक concept है वो अच्छे से चलता है फिर उसके बच्चे हो जाते हैं अगले 5-6 साल वो अपनी पूरा ध्यान जो है अपना attention जो है वो बच्चों की परवरिश पे लगा देती है और इसी तरह से आगे कि उसके एक साल जो है वो निकल रहे होते हैं उसकी life में वो अपना कुछ भी खुद के बारे में नहीं सोच पाती है क्योंकि एक painter होती है उसको घर में painting space नहीं मिलता है तो वो उसको भी give up कर देती है ऐसे कहीं उसका जादा कहीं आना जाना नहीं होता अगर जाती भी है तो वो अपने family standards को लेकर ही चलती है कि मैं कहीं कोई गलब ना कर दो किसी से ज़्यादा बात ना कर लो कोई मुझे देख के कुछ और ना सोचे ऐसे हजारों चीज़ें होती है जिसको लेकर वो शान्त रहती है अब एजास जय है फिर उसको पिपलीका से जब वो introduce होती है तो उसको लगता है कि हाँ पिपलीका ही वो right person है जो उसे अच्छे से समझ पा रही है तो यहाँ पर एक बड़ा अच्छा एक concept आता है वो क्या है of individuality beyond conditioning of spirituality beyond religion of connection beyond sexuality यानि कि इसे लगता है कि एक पिपलीका ही ही है जो उसे अच्छे से समझ रही है उसको उसके साथ हो एक relation create करती है यहाँ पर sexuality की बात नहीं है यहाँ उस sexuality से कहीं परे एक connection है जो उसको understand कर रहा है उसको comfort दे रहा है अब यह एक जो upper middle class की जो working human है डेली की रहने वाली है यह बड़ा अपने आपको अच्छा महसूस करती है उसके साथ में it is an alluring है ना और sensitive and provocative provocative story of love है sentiments है और profound attachment है जो एक spiritual chaos से निकल कर आती है यानि कि बहुत उपर उठ जाती है उनके साथ में वो relation के शाथ में एक और चीज में आपको बताना चाहूंगे यह जो यह जो novel है इनका Manju Kapoor का A Married Woman इसके उपर एक web series भी बन चुकी है जो किस ने बनाई है एकता Kapoor जी ने बनाई है The Married Woman के नाम से अगर आप चाहें तो आप उस web series को भी देख सकते हैं आप एकदम हर चीज को बड़े अच्छे से समझ पाएंगे कि कैसे एक आस्ता जो एक upper middle class family से belong करती है कैसे अपने innermost feelings को लेकर निकलती है कैसे अपने आप में वो stand ले पिए कि अब मुझे अपने लिए जीना है यहाँ पर उसकी search of identity को दिखाया गया है ठीक है? टीवी सीरियल्स जो है वो बनाई गए है ठीक है? कस्टडी के उपर हिंदी में भी एक टीवी सीरियल बना है जो star plus पर telecast हुआ था ये था ये है महाबते अगर आपने किसी ने देखा भी होगा अच्छी स्टोरी थी कस्टडी को लेकर एक characters के बारे में बात कर लेते हैं रमन जो है वो किसी कमपनी का flourishing soft drink company है उसका CEO होता है शगुन उसकी wife होती है bold है, beautiful है, इनके दो बच्चे है और अशोक खन्ना जो है ये उस कमपनी का boss होता है रमन का boss है इशिता जो है वो एक ill-fated divorcee lady है ये इसका divorce क्यों हो जाता है इशिता का क्योंकि वो infertile है ना infertile यानी बांज है वो बच्चा उत्पन नहीं कर सकती है फिर कुछ situations ऐसी हो जाती है कि रमन जो है वो सिर्फ अपने business पर ध्यान देता है हालांकि रमन और शगुन की भी love marriage होती है लेकिन वो अपनी शादी शुद और जिंदोगी में अच्छे होते है लेकिन वो बहुत ज़्यादा उसको time नहीं देर पा रहा होता है जबकि जो शगुन है वो बड़ी खुबसूरत है बड़ी energetic है बड़ी enthusiastic है और वो चाहती है कि रमन उसको पूरा attention दे इनके बच्चे भी हो जुके होते है दो बच्चे भी होते लेकिन रमन जो है वो सिर्फ अपने काम की दरफ ज़्यादा focus हो जाता है किसी भी बात पर aggressive हो जाता है तो यहाँ पर जो शगुन है वो उसके साथ discomfort फिली करना शुरू कर देती है और उसकी attachment किस से उनी शुरू हो जाती है अशोक खना उसके बॉस के साथ में और जब रमन को यह सारी चीज़े पता लगती है तो वो वहाँ पर आपस में डावोर्ट्स ले लेते हैं शगुन और रमन ले लेते हैं तीक है अब यहाँ पर बात आती है उनकी custody को लेकर बच्चों की रमन चाहता है कि बच्चे उसके पास रहें लेकिन जो शगुन है वो चाहती है कि बच्चे उसके पास रहें क्योंकि बच्चे छोटे वी होता है और court भी उनको यही favor देता है कि बच्चे जो है वो शगुन के पास रहें ठीक है अब बच्चे जब अशोक खना के पास में आ जाते हैं अलांकि यह दो शादी नहीं करते हैं लिविन में रहते हैं काफी समय थक इसकी शादी इसलिए तूट जाती है क्योंकि यह बच्चा पैदा नहीं कर सकती है फिर हालात कुछ ऐसे हो जाते हैं कि यह दोनों फैमिली जापस में आमने सामने होती हैं और इशिता और रमन की शादी हो जाती है यहाँ पर एक सूर्य कांत नाम का करेक्टर है एसके जो इशिता का हस्बेंड होता है जो उसे छोड़ देता है फिर है रूही और अर्जुन जो हम बच्चों की बात कर रहे हैं बार बार तो ये बच्चे कोन है रूही और अर्जुन ये शगुन और रमन के बच्चे हैं ये इनके बच्चे हैं अब शगुन जो है वो अशोक खना से शादी कर लेती है she takes custody of her children ये उनकी custody ले लेती है फिर situation इसी हो जाती है कि शगुन भी अपने बच्चों को खुद छोड़ देती है और इशिता जो है वो फुल्फिल करती है अपनी उन चीजों को कि एक मदरली फीलिंग जो वो खुद अपने लिए चाह रही थी यानि कि उसके खुद के बच्चे हो तो वो जो एक एक जो फीलिंग और रमन को मिल जाती है तो ये अपनी मदरली फीलिंग जो है वो पूरा इन के उपर लुटाती है अर्जुन और रूही के उपर ठीक है और उसकी जो एक कमफर्ट है वो उसकी फुल्फिल हो जाती है इशिता की कि उसको बच्चे मिल जाते है और बच्चों को एक मा मिल जा किया गया है प्रयानम नाम से इसको हो जो है वो टेली कास्ट किया गया था ठीक है हाँ प्रयानम प्रयानम नाम से मल्यालम में इसको किया गया था टेली कास्ट ठीक है और इस तरह की स्टोरी जो है वो इसमें बताई गई है अब हम बात कर लेते हैं इमिग्रेंट के बारे में immigrant भी इनका novel है मन्जु कपूर का इसमें किसके बारे में बताया गया है नीना जो है यहां का main productist है ठीक है नीना जो है एक school teacher है Miranda house न्यू डेली में lives with her widowed mother यह अपने विद्वा मा के साथ रहती है और आनंद जो है यह husband है नीना का यह एक dentist है from Canada, Canada से एक dentist है यह नीना lost her job after her marriage and settles in Halifax Canada it is a less of it is a loss of identity for her क्योंकि जब नीना की जो शादी होती है तो इसके लिए loss of identity हो जाता है एक तरह से कि यह वहाँ शादी के बाद इससे अपनी job चोड़ने ही पड़ती है अपनी मा को चोड़ना पड़ता है identity का loss हो जाता है फिर वहाँ जब जब जाती है Canada में तो इसको वहाँ पर जादा वहाँ पर अपने husband से एक comfort feel जो होता है एक wife को वो नहीं हो पाता है और धीरे धीरे फिर यह वहाँ उससे भी separate हो जाती है और वहाँ पर ही एक और व्यक्ति से यह जुड़ती है उन चीजों को बताया गया है इसके उपर भी एकता कपूर ने एक serial बनाया था को परदेश में है मेरा दिल अगर आप वो भी चाहें तो आप YouTube पे Google पे सर्च कर सकते हैं अगर आप देखना चाहें तो आप देख सकते हैं काफी अच्छा serial है फैमिनिसिजम को बताया गया है कि कैसे वो अपनी लाइफ को सेट अप करती है ठीक है वो सारी चीजों को बताया गया है यहां पर इमिग्रेंट में तो इसी तरह से बन्जू कपूर के बारे में जितने भी most important जो work बनते हैं वो हमने कर लिये हैं एक और आता है इनका जो brothers जो noble आता है वो भी एक story setup है थोड़ा confusing मुझे लगा था personally पर इसके भी आप characters के name ध्यान में रखना चाहो था आप रख सकते हो यह जो story है brothers वाली यह है हिम्मत सिंग गैना के बारे में जो CM of Rajasthan दिखाये जाते हैं इस story के setup में 2006 का setup दिखाया गया है हिम्मत सिंग का और हिम्मत सिंग जो है इनको assassinate किया जाता है इनको मार डाला जाता है इनके ही छोटे भाई मंगल के द्वारा यानि हिम्मत सिंग और मंगल दो भाई है इनकी story को यहाँ पर दिखाया गया है ठीके है अब इनके बीच में जगडे का कारण कोन होता है तापती होती है तापती जो मंगल की वाइफ है लेकिन हिम्मत से वो काफी प्यार करती है इन चीजों को बताया गया है और इनका एक जो story background है वो लाल बंग गाउं है जो राजस्तान का ही एक गाउं कह सकते हैं आप ancestral village और ये एक mirror story है यानि कि अतीत में जहांकने वाली कहानी है उन चीजों को बताया गया है यहाँ पर ठीके है यहाँ पर हिम्मत के जो हिम्मत और मंगल के जो father है और उनके जो भाई है इन सब के बारे में इन कहानी का ताना बाना लेकर चलते हैं जो present में आके इनके साथ भी वैसा ही कुछ कर देता है तो आज के लिए इतना ही मंजू कपूर से related जितने important character थे जितने important novels थे हमने सारी discuss की जल्दी मिलेंगे और नई writers के साथ में तो आज के लिए इतना ही easy easy life YouTube channel के साथ जुड़े रहे है चैनल को like, share और subscribe करना ना भूले अपनी त्यारी को बहतरीन बनाए धन्यवाद